अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख सकते हैं कि हमने frame Structure कंप्लीट कर दिया है। इसकी बेसमेंट भी कंप्लीट हो चुकी है। इसका जो फ्रेम का एंगल था वो भी कंप्लीट हो चुका है। बार्स बाकी थी वो भी हमने कंप्लीट कर दी हैं। अभी ये ग्यारह फ्रेम्स हैं और इन ग्यारह फ्रेम्स के ऊपर चार बार्स रखी गई हैं। चार बार्स इधर हैं और ग्यारह फ्रेम और चार बार्स उस साइड पे हैं।
पांच बार, एक बार से।
तो ये भी कंप्लीट हो चुका है बार्स का प्रोसेस। अभी इन बार्स के ऊपर solar panel इंस्टॉल करेंगे। ये वाली जो बार्स हैं, ये बार और ये बार, इस तरह की ये जो चार बार्स हमने लगाई हैं, दो बार्स पे एक पैनल आएगा। अभी हमारा frame Structure कंप्लीट हो चुका है। अभी बस ये पैनल्स हमारे पास ये पड़े हैं हमारे करीब ही, ये पैनल्स उठा के हम इन पे इंस्टॉलेशन कर देंगे, बिल्कुल फिट कर देंगे, किसी किस्म का कोई मुश्किल नहीं होगा। उसके बाद इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं पैनल फिट करने के बाद कि कैसा लग रहा है हमारा प्रोजेक्ट।
ये आप अभी देख सकते हैं कि solar panels की एक लाइन कंप्लीट हो चुकी है। एक लाइन में तकरीबन चौबीस पैनल लगा हुआ है, आठ तीन चौबीस चौबीस पैनल ऊपर लगेंगे और ये टोटल एक frame Structure के ऊपर अड़तालीस पैनल हो जाएंगे। अड़तालीस ये लगेंगे, अड़तालीस इसके पीछे, टोटल छियानवे पैनल होंगे। ये आप देख सकते हैं कि हमारा एक frame Structure के पैनल्स भी कंप्लीट हो चुके हैं, इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। ये अड़तालीस पैनल लगे हुए हैं, चौबीस पैनल ऊपर वाली साइड पे और चौबीस पैनल नीचे वाली साइड पे। ये कंप्लीट हो चुके हैं। ये सोलह सोलह पैनल्स की तीन स्ट्रिंग बनेगी यहाँ पे। इस सेक्शन की जो ये सेक्शन पहली वाली है, इसकी सोलह सोलह पैनल की तीन स्ट्रिंग्स बनेगी। इसके बाद वो जो पीछे फ्रेम और स्ट्रक्चर आपको खाली नज़र आ रहा है, उधर भी इसी तरह से अड़तालीस पैनल अड़तालीस पैनल लगाएंगे। टोटल ये बनेंगे छियानवे, छियानवे पैनल टोटल होंगे। और ये छः स्ट्रिंग्स बनेगी, ईच स्ट्रिंग में होंगी सोलह पैनल, छः स्ट्रिंग्स, एक स्ट्रिंग में सोलह पैनल मौजूद होंगे। ये पाँच सौ पैंतालीस वाट का एक पैनल है, J A solar grade one. और ये प्रोजेक्ट जो है वो Eshraq solar Al Majma city near Riyadh Saudi Arab का है। यहाँ पे गतास लग रहा है, गतास कंप्लीट हो चुका है, बस solar panel का कनेक्शन कंप्लीट होंगे, invt V F D इस्तेमाल होगी, उसके कनेक्शन वगैरह करके उसके बाद गतास के साथ कनेक्शन करके चालू कर दिया जाएगा। नाज़रीन, जिस तरह आप देख सकते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह पैनल इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। हम अब इसके कनेक्शंस बाकी हैं। इन पैनल्स की सोलह पैनल्स की छः स्ट्रिंग्स बनेंगी और एक स्ट्रिंग में सोलह पैनल होंगे। तो हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह कनेक्शन किए जाते हैं सोलर पैनल्स के, स्ट्रिंग्स किस तरह बनाई जाती हैं। Invt V F D हम इसके साथ लगाएंगे तो उसके कनेक्शंस भी आपको समझाएंगे, उसकी सेटिंग भी समझाएंगे। ये इनका जो है Submersible waterPump है, ये इंस्टॉल हो चुका है, बस ये केबल भी आउट हो चुकी है। कल इंशाअल्लाह ताला हम इसके कनेक्शन करेंगे, आपको भी दिखाएंगे किस तरह कनेक्शन किए जाते हैं और तमाम इंस्टॉलेशन आपके साथ शेयर करेंगे। हमारी एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल Solar Discovery को subscribe करें, आपको बहुत ज़्यादा टेक्निकल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ यहाँ पे मिलेंगी। अभी मैं आपको इसके कनेक्शन दिखाता हूँ। ये अड़तालीस पैनल इस साइड में हैं और अड़तालीस पैनल उधर पीछे हैं। ये टोटल छियानवे पैनल बनते हैं। एक पैनल पाँच सौ पैंतालीस watt J A solar A grade का है। इन पैनल्स की हमने छः स्ट्रिंग्स बनाई हैं, एक स्ट्रिंग के अंदर सोलह पैनल्स आएंगे। इनके भी मैं आपको कनेक्शन दिखा देता हूँ कि कनेक्शन किस तरह से होंगे।
ये आप देख सकते हैं यहाँ से कनेक्शन इसके स्टार्ट हो रहे हैं। ये जो ऊपर वाला पैनल है इसकी हमने नेगेटिव को नीचे वाले पैनल की पॉजिटिव से ज्वाइंट कर दिया है। इस तरह फिर उस साइड पे भी जो उस पैनल की नेगेटिव है वो अगले के पॉजिटिव से, उस पैनल के नेगेटिव अगले पैनल की पॉजिटिव से, इस तरह सीरीज़ में कनेक्ट होती जाएगी। दोनों तरफ बिल्कुल सेम कनेक्शंस हैं। सीरीज़ में कनेक्ट किया गया है पैनल्स को, प्लस एक पैनल की प्लस अगले पैनल की माइनस के साथ, इस हिसाब से सीरीज़ कनेक्शन आपको पहले बता चुका हूँ, यूट्यूब चैनल पे वीडियो मौजूद है मेरे चैनल पे सीरीज़ कनेक्शन के हवाले से, वो आप जानते होंगे। इन सोलह पैनल्स को सीरीज़ में ज्वाइंट किया गया है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पैनल ऊपर हैं, आठ पैनल्स नीचे हैं। इस तरह सोलह पैनल्स को सीरीज़ में कनेक्ट किया गया है। इस पैनल की ये पॉजिटिव और उस पैनल की वो नेगेटिव बच गई है। ये एक सीरीज़ हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसी तरह हर आठ पैनल्स ऊपर वाले और आठ पैनल्स नीचे वाले, इन सबको सीरीज़ में ज्वाइंट करके हमने सीरीज़ें बनाई हैं, स्ट्रिंग्स बना ली हैं। इस साइड पे जो ये सामने वाला आपको एंगल फ्रेम नज़र आ रहा है, इसमें अड़तालीस पैनल्स हैं और सोलह सोलह पैनल्स की तीन स्ट्रिंग्स बनी हैं। इसी हिसाब से जो इस तरफ frame Structure आपको नज़र आ रहा है, इस पे भी अड़तालीस पैनल्स हैं और सोलह सोलह पैनल्स की तीन स्ट्रिंग्स बनाई हैं। तकरीबन साढ़े सात सौ से आठ सौ वोल्ट बनेंगे डी सी। अभी मैं आपको इधर Invt इंस्टॉल की है उसके कनेक्शंस और साथ जो छोटी डिब्बी है उसके कनेक्शंस भी दिखा देता हूँ। ये हमारा मेन बॉक्स है, Invt V F D जिसमें लगी हुई है, मेन एम सी बी भी लगा हुआ है डी सी का और नीचे डी सी फ्यूजेस भी लगे हुए हैं, एस पी डी भी लगी हुई है। ये आप देख सकते हैं हमारी छः स्ट्रिंग्स जो पीछे से बनी हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये टोटल बारह फ्यूजेस हैं। छः फ्यूजेस जो हैं वो पॉजिटिव हैं और छः फ्यूजेस नेगेटिव के हैं।
دقيقة.
स्ट्रिंग्स हमने कैसे कनेक्ट की हैं, पहली स्ट्रिंग का जो पॉजिटिव है वो पहले लगा दिया, पहली स्ट्रिंग का जो नेगेटिव है वो इस तरह पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, इस हिसाब से ये छः स्ट्रिंग्स के कनेक्शन हमने अलग अलग हर फ्यूज़ पे लगा दिए हैं। उसके बाद फ्यूज़ की जो आउटपुट है वो निकाल के हमने ऊपर बस बार्स के में कनेक्ट कर दी गई है। तमाम सीरीज़ के पॉजिटिव और नेगेटिव को ज्वाइंट कर दिया गया एक साथ बस बार्स के ज़रिए। इसके बाद ऊपर हमने बस बार्स के ज़रिए मेन एम सी बी लगाया है
केबल ثاني केबल ثاني خل.
जो कि एक सौ साठ एम्पेयर का है, पंद्रह सौ वोल्ट डी सी एम सी बी है ये। इसके ज़रिए हमने ये वायर्स लगाकर Invt को सप्लाई दे दी गई है। इसके ज़रिए हमने Invt V F D को डी सी सप्लाई जो हमारी पी वी है वो इनपुट दे दी है, ये वाली पॉजिटिव और नेगेटिव। उसके बाद आप देख सकते हैं कि साथ में आउटपुट कनेक्शंस दिए गए हैं U V W, red yellow blue के। ये कनेक्शंस मोटर की तरफ जा रहे हैं, Submersible पंप जो है उसका जो मेन एम सी बी breaker है उसकी तरफ जा रहे हैं। ये वाली केबल जो है, ये भी केबल नीचे से होकर इस एम सी बी में आएगी। इधर जैन भाई वो M C B breaker install कर रहे हैं मोटर के लिए, Submersible पंप के लिए। तकरीबन कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। ये जो हमारा एम सी बी है ये
सौ एम्पियर।
सौ एम्पेयर का है, थ्री फेज़ सौ एम्पेयर एम सी बी है। इसके कनेक्शंस कंप्लीट हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारे प्रोजेक्ट देखकर बहुत कुछ सीखने को मिल रहा होगा और आप इंजॉय कर रहे होंगे। मज़ीद टेक्निकल वीडियोस और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, यूट्यूब चैनल Solar Discovery को सब्सक्राइब कर दें और वीडियोस ज़रूर वॉच किया करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें।
लाइक करें, सब
कमेंट बॉक्स में आपकी जो भी क्यूरी है, कोई क्वेश्चन है, किसी किस्म का कोई आपको टेक्निकल हेल्प चाहिए, असिस्टेंस चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इंशाल्लाह हम आपके सवाल के मुताबिक वीडियो बनाकर या व्हाट्सएप वगैरह पे कांटेक्ट करके आपकी ज़रूर रहनुमाई करेंगे।
रखिब هذا سيدي
ये भी कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं, जैन भाई ने कंप्लीट कर दिए हैं कनेक्शन सारे। अभी एक मेन चीज़ आपको दिखा दूँ, ये जो बाहर एक स्विच नज़र आ रहा है आपको, इस स्विच के ज़रिए हम Invt ड्राइव को ऑन ऑफ करेंगे, यानी कि रन या स्टॉप करेंगे। इस मेन एम सी बी से इसकी पी वी कंट्रोल होगी और यहाँ से इसका ऑन ऑफ सिस्टम जो है रन स्टॉप का वो कंट्रोल होगा। ये सेफ्टी के लिए सौ एम्पेयर का एम सी बी जो Submersible पंप के लिए लगाया हुआ है वो लगा दिया है।
وماك من عندكم.